हेलो, Life with Ayurveda में आपका स्वागत है। आज हम बच्चों में कब्ज की समस्या को जानेंगे कि बच्चों में कब्ज क्यों होता है, वह इसको आप कैसे ठीक कर सकते हैं। जब बच्चों की आंतों में तरल पदार्थ के अवशोषण में अत्यधिक समय लगने लगता है तो इसमें सूखा और कठोर मल अधिक मात्रा में जमने लगता है। इसी वजह से बच्चों में कब्ज की परेशानी हो जाती है। बच्चों में कब्ज की समस्या को दूर करने के लिए आपको सबसे पहले बच्चों के खान पान और जीवन शैली को सही करना होगा, क्योंकि अगर बच्चों का खान पान सही होगा तो बिना किसी उपचार के ही बच्चों की कब्ज की समस्या को ठीक किया जा सकता है। लेकिन अगर उसके बाद भी यह समस्या दूर नहीं होती तो आप कुछ घरेलू उपायों को अपना सकते हैं। तो आइए सबसे पहले हम जानते हैं कि बच्चों का खान पान व जीवन शैली कैसी होनी चाहिए जिससे उनको कब्ज की समस्या न हो। बच्चों को होने वाले कब्ज का इलाज जीवन शैली में बदलाव और बेहतर डाइट के जरिए किया जा सकता है। जब तक ज़रूरत ज़्यादा न हो तो इसके लिए दवाइयाँ नहीं दी जानी चाहिए। बच्चों को सुबह के समय उठते ही एक से दो गिलास पानी पीना चाहिए, उसके बाद ही शौच के लिए जाना चाहिए। शुरुआत हमेशा थोड़े पानी से ही करें, क्योंकि बच्चा शुरुआत में ज़्यादा पानी नहीं पी पाएगा। लेकिन जब बच्चों की आदत बन जाए तो पानी की मात्रा को धीरे धीरे बढ़ाते जाइए। बच्चों को अधिक से अधिक फलों का सेवन करना चाहिए, जैसे पपीता, संतरा, खजूर, नारियल, अमरूद, अंगूर, सेब, खीरा, गाजर, चुकंदर, अखरोट, अंजीर आदि। ये सभी फल कब्ज की समस्या को दूर करने के लिए बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। नींबू पानी, नारियल पानी, फल या सब्जियों का रस कब्ज से पीड़ित बच्चों की दिनचर्या में ज़रूर शामिल करें। कब्ज से ग्रसित बच्चों को बिस्किट, ब्रेड जैसी मैदे से बनी चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए। तली भुनी मिर्च मसालेदार खाद्य पदार्थों का सेवन भी बच्चों को नहीं करना चाहिए। बच्चों को दही या छाछ में भुना हुआ जीरा व काला नमक मिलाकर पिलाएं। कब्ज के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। फास्ट फूड जैसे बर्गर, फ्रेंच फ्राइज और पिज़्ज़ा बच्चों को खाने के लिए नहीं देना चाहिए, क्योंकि ऐसे खाद्य पदार्थों में पोषक तत्व नहीं होते जिनसे डिहाइड्रेशन की समस्या हो सकती है। बच्चों की डाइट में ज़्यादा से ज़्यादा फाइबर युक्त आहार को शामिल करें। फाइबर पेट की समस्याओं में मुक्ति दिलाने के लिए सबसे अधिक उपयोगी है। आप बच्चे को दाल ज़रूर पिलाएं। आपको बच्चों की आहार में दाल को शामिल करना चाहिए। इसके साथ ही आप जौ को भी शामिल कर सकते हैं। पानी पाचन को सही रखने के लिए बहुत ज़रूरी है। इससे आंत साफ होती हैं, इसलिए कब्ज होने पर बच्चे को पर्याप्त मात्रा में पानी पिलाएं। कब्ज से पीड़ित बच्चों को सुबह के समय कुछ देर खुली हवा में रोज़ाना सैर के लिए जाना चाहिए। ऐसे बच्चों को सुबह के समय हल्की फुल्की एक्सरसाइज करवानी चाहिए। बच्चों को प्रतिदिन टॉयलेट सीटिंग टाइम के लिए प्रोत्साहित करें। आजकल बच्चे ज़्यादातर समय फ़ोन या मोबाइल देखकर निकालते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा समय तक बैठे रहते हैं या लेटे रहते हैं। इस वजह से उनकी फिजिकल एक्टिविटी बहुत कम हो पाती है। आप उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा समय फिजिकल एक्टिविटी के लिए प्रोत्साहित करें। उन्हें सुबह शाम पार्क में खेलने ले जा सकते हैं या फिर दौड़ने व भागने वाले गेम्स बच्चों को खेलने के लिए कहें।
इससे उनके द्वारा खाया गया भोजन आसानी से पचेगा और कब्ज की समस्या भी दूर होगी। टब में गुनगुना पानी डालकर बच्चों को नहलाने से भी उन्हें कब्ज की समस्या में राहत मिलती है। इसलिए नहाते समय बच्चे को कुछ देर टब में खेलने दें। पंद्रह से बीस मिनट बच्चा जब गुनगुने पानी में बैठेगा तो इससे उसकी कब्ज की समस्या में राहत मिलेगी, क्योंकि जब आप बच्चे को नहलाते हैं तो पेट में की गई हल्की फुल्की मालिश उसकी आंतों को उत्तेजित करती है। ऐसे में उसे मल निकासी में आसानी मिलती है और फिर कब्ज की शिकायत नहीं होती। आप बच्चों को भोजन करने के बाद पाँच से दस मिनट के लिए वज्रासन में बैठने के लिए भी कह सकते हैं। अगर बच्चों की दिनचर्या व खान-पान में बदलाव करने के बाद भी बच्चों के कब्ज की समस्या सही नहीं होती तो आइए जानते हैं आप उनके लिए कौन से घरेलू उपचार अपना सकते हैं। एक कप हल्के गर्म पानी में एक नींबू निचोड़कर पीने से आंतों में जमा मल बाहर निकलने में सहायता मिलती है। पाँच से छः मुनक्का को दूध में उबालें और पहले मुनक्का खाएं और उसके बाद बच्चों को दूध पिलाएं। बच्चों को कब्ज होने पर उसे एक गिलास संतरे के जूस में आधा गिलास पानी मिलाकर दिन में दो बार पिलाएं। बच्चों को सोने से पहले गुनगुने पानी में त्रिफला मिलाकर भी दे सकते हैं। गर्म पानी में केला मिलाकर सुबह के समय खाली पेट बच्चों को खिलाएं। यह पेट साफ करने में मदद करता है। नियमित सेवन करने से बच्चों की कब्ज की समस्या खत्म हो जाती है। आंवला बच्चों के पेट के लिए बहुत ही अच्छा होता है। आप बच्चों को आंवला खिला सकते हैं या फिर आंवले का जूस पीने के लिए दे सकते हैं। कब्ज की समस्या में बच्चों को पपीते व अमरूद का सेवन करवाएं। ये दोनों ही चीज़ें कब्ज के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती हैं। किशमिश को कब्ज से राहत देने के लिए जाना जाता है। किशमिश को रात भर भिगोएं और अगले दिन बच्चों को खाने के लिए दें। ये सभी घरेलू उपाय आपके बच्चों के कब्ज को दूर करने में मदद करेंगे। लेकिन सबसे पहले बच्चों को होने वाली कब्ज का इलाज जीवन शैली में बदलाव और बेहतर डाइट के जरिए किया जाना चाहिए। यह बच्चों के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी है तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए। Thank you.